DMRC A&J का notification कब आएगा या आने वाला है इस process को पूरा समझेंगे और 2019 में इतनी सीटे आएती अभी 2 साल हो गया है तो क्या चीजें है जो आज नमस्कार दोस्तों आप लोगा स्वागत है technical exam में आज हम discuss करेंगे DMRC दिल्ली Metro का और दिल्ली Metro की बात किया जाए उसमें seat कितनी आ करेंगे pattern based discuss करेंगे और किसके department कितनी vacancies 2019 में आए थी अभी तक क्यों नहीं आए दो साल हो चुके है और क्या नहीं चीजें अभी में टो दिल्ली में बन रही है उसकी connectivity नया ही बन रही है नया route बनना है तो उसमें vacancy कैसे आ सकती इस सारी चीजें हम discuss करने वाले उससे आगे metro की notification की बात किया जाए दैसे की पता है कि 2019 में vacancies आए थी 2019 में vacancies जब आई थी तो बहुत सारा 1400 सो उपर vacancies आए थी different different branch में ओ भी discuss करेंगे different different branch में किसमें किसमें आएगी एक बार मैं बता देता हूं उसके बाद आगे बताएंगे कितना आ सकती है 2019 में जो vacancies आए थी December में आ electrical engineering का सूल है था assistant manager का जो ST&T का था 9 था civil engineering में 12 vacancies थी और operation में 9 उसके बाद architecture में 13 उसके traffic में 1 store में यह तो यह सारी जूनियर इंजीनियर की बात किया जूनियर इंजीनियर में 26 vacancy थी electrical में electronics में 66 vacancy, civil में 24, environmental में 2 बाकी देख सकते हो यह सारी चीजे फिन आपको custom relation assistant में 386 vacancy non-tech में जो सभी लोग eligible होते हैं फिन उसके बाद बात किया जाए electronics mechanics में 644 speed यह बहुत सारी total overall seat is 1400 से ऊपर seat थी ओके non executive जो contract basis पे था उस पे बहुत सारी seat थी तो दो type क्या थी एक permanent आती है यह contract basis पे आती है अब बात करते DMRC देखिए बहुत दिन से 2 साल से vacancy नहीं निकाली है अब बहुत सारी इनके route बने है तो 100% यह चीजे है कि 2022 में आपके vacancies आने वाली हैं और यह bumper vacancies आएंगे और क्योंकि इनके route job relationship customer आपके technical और non-tech में स्विल में भी बहुत सारी vacancy आती हैं और क्या कहते हैं हर branch में यहां भी vacancy आती है कोई भी ब्रांच से बिलांग करते हो mechanical electrical electronic आप यहां पर दो भी चीज होता है आप दोनों यहां पर डिग्री वाले भी आते हैं और डिप्लोमा वाले दोनों के लिए यहां पर benefit हो जाता है इसलिए उनका vacancy जंदी आले वाला है और यह मेरा एक फ्रेंड जो जॉब करता हो तो बता रहा था कि यार सीटे बहुत खाली है और नए रूट बन रहा है वो तो सबको पता है कि डली में आप मेट्रो पे नए रूट है ट्रांस्पोर्टेशन पता है कि आपकी कैसी है तो इसलिए English को भी अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, aptitude को भी अच्छा से पढ़ने पड़ेगा, GS को भी अच्छा से, reasoning भी अच्छे से पढ़ना हिपढ़ना पड़ता है तो इसलिए आपको pattern ऐसा कुछ होता है और अच्छा exam होता है, अच्छे quality के questions आते हैं तो इसलिए सब branch वाले अवेर रहो और बैकेंसी जंदी आने वाली है और ये प्रेडिक्शन मेरा है और मेरा फ्रेंड बता रहा है तो नोटिफिकेशन जल्दी रिलीज होगा क्योंकि 2019 के बाद बैकेंसी नहीं आई है तो इसी को देखते हुए मेरा मानना है और जो भी बात हुई है तो पीछे क्या होता है आपको पता है रिजन क्या होता है क्यों कि यहाँ पर जो दिल्ली की मेट्रो है बहुत लॉंग रूट है यार बहुत ज़्यादा ओबरॉल फैला हो इसलिए बैकेंसी बहुत बंपर आने कैसे प्रिपेशन करना है नेक्स वीडियो में बताएंगे इतलि वीडियो देखने का वे नाइस डे और बाइबाएंड टेके